शिंदे इस वक्त बस में चड़ते हुए आप देख रहे हैं लगातार ये जो बस है चार्टर बस है जहाँ पर इस वक्त शिंदे एकनाच शिंदे बाकी सारे विधायकों के साथ कामाख्या मंदिर का दर्शन करने के बाद निकलने वाले हैं और यहाँ पर एक पूरी बस इस से पहले इहां उत्रे थे और उसके पीछे उनके पीछे-पीछे बाकी सारे विधायगा और जब बाकी सारे विधायगा काम क्या सबिक भाद पहुचे तो वह सबसे आकिर नहाँ पहुचे हम बस में बैठकर यहाँ से निकलने के तई जाएंगे वहां पर जितने भी टेस्ट होंगे वह हम देंगे और सब में पास होंगे ये बात पूरी आश्वस्त ताके साथ इस वक्त एक ना शिंदे ने कही है जब वो मंदिर से बाहर निकल रहे थे कामाख्या का दर्शन करने के बाद यहां से यह बस होटेल जा रहे है सीधे एरपोर्ट बस रवाना हो चुकी है देखिए वो अभी साफ नहीं है कुछ लोगों का कहना है कि हो सकता है कि यह होटल जाए सामान पैक है वहां से सीधे होटल में सामान लेके एरपोर्ट निकल जाए कुछ लोगों कहना है डिरेक्ट वो एरपोर्ट के लिए निकले क्योंकि कुछ लोग हो सकता है बिना खाय हुए आए हो ये भी हो सकता है तो ऐसे में थोड़ी देर में अभी जो रास्ता है उसी तरफ जाता है यानि की होटल अगर आप पहुँचके भी एरपोर्ट जाते हैं तो बहुत जादा समय नहीं लगेगा साथी अनुपर हम जिन पचास विधायकों का वो दावा कर रहे हैं सभी के सभी इस बस में मौझूद है बिल्कुल सभी के सभी इस वक्त इस बस में जो एक बस आपने देखी इसी बस में एक नाशिंदे के साथ मौझूद है एक सीट पर हमने देखा दो लोग बैठे हुए हैं तो आप समझ सकते हैं कि सारे ही विधायक इस एक बस में शामिल किये गए हैं और यहां से सीधे अब वो निकल चुके हैं और बार बार वो इस बात का भी जिक्र करते हुए कि देश समविधान से चलता है देश में मोक्तंत रहे है जिसके पास बहुमत होगा जाहित तोर पर वही फ्लॉटेस पास कर लेगा पूरे आश्वस्त पूरे अत्मिश्वास के साथ लवरेज यहां पर दिखाई दे रहते शिंदे लेकिन इसके बावजूद अभी भी संशे बना हुआ है इस बात को लेकर कि क्या मुवमेंट रहने वाला है बागी विधायकों का पहले गोआ उसके बाद मुमबई या फिर कोई और डेस्टिनेशन या फिर प्लान आकरी मॉमेंट पर बदला भी जा सकता है देखें यह मामला इतना पेचीदा कि हर पल हर अक्षण जो रणीत है वो बदली जा रही है तो अभी तक की जो हमारे पास खबर है कि अभी तक का जो प्लान है गोहाटी से गोआ जाने का है वहाँ पर एक पांच सतारा होटल में 71 कमरे बुक किये गए हैं वहाँ पर आज रात इन विधायकों को रखा जाएगा और कल सुबह के आसपास इन विधायकों को मुंबई लाए जाएगा तो अभी तक की तो ये प्लानिंग है लेकिन जैसा कि मैंने पहले ही कहा काफी गोहाटी से लगाता है जुड़े अनुपम देखिए एक किले बंदी यहाँ पर दिखाई दे रही है शिंदे साफ सारे बागी विधायकों को साथ साथ लेकर चल रहे हैं एकी बस में सभी सवार है लेकिन एक किले बंदी की तियारी वहाँ गोवा और मुंबई में भी की ग गोहाटी से गोवा पहुंचने में और उसके बाद रात भर वहाँ रुकेंगे अगले दिन सुबह मुंबई इनको आना होगा तो यह फिलहाल की जो प्लैनिंग है हाला कि अभी यह इस वक्त यहाँ से निकल चुके हैं दो बजने के आसपास हैं ऐसे में तीक आनुबम रोक इसके आगे किसी को जा जा नहीं सकता है कोई भी अजया अपनी बात पूरी किजे अजया अजया आनुप हम आपको मेरी आवास मिल रही है अपनी बात पूरी कीजिए जो आप से हम जानकारी रेना चाहते थे गोवा में क्या तैयारी है गोवा में इस वक्त सबकी नज़र टिकी हुई है क्योंकि अब अगला डेस्टिनेशन वही है वागी विधायकों का जो पिलकुल अभी तक जो जानकारी सामने आ रही है गोवा के एक 5-7 होटल में 71 कमरे बुक किये गए हैं सबको एक साथ महीं पर रखा जाएगा और यहां से निकल कर गोवा पहुंचने में शाम हो जाएगी इसके बाद अर्ली मॉर्निंग सुबह सुबह इनको गोवा से निकल कर मुंबई के लिए रवाना देना होगा क्योंकि 11 बजे का वक्त तैकि आ गया है एसेम्बली में हाजिर होने के लिए तो ऐसे में अगर मॉंबई में 11 बजे तक इनको पहुंचना है तो बहुत सुबह गोवा से निकलना पड़ेगा फिलहाल की यही जो खबर हमारे पास आ रही है सुचना हमारे पास आ रही है लेकिन आपको पहले भी मेंने का पल पल रणीत बदली जा रही है फूक फूक कर कदम रखे जा रहे है क्योंकि मामला बेहद पेचीदा और गंभीर है और इन विधायकों को ले जाकर यहां से एसम्बली तक इंटेक्ट रखना संख्या को बनाये रखना यह अभी बहुत बड़ी चुनौती है एकनाच शिंदे खेमे के लिए वो शुरू से लेकर आखिर तक इस बात पर टिका हुआ था कि हमारे पास पूरे नंबर्स है और यही नंबर्स कल वो फ्लोर टेस्ट में साबित करने वाले हैं एक तरीके से आज कामाख्या मंदिर में मन की मुराद उनकी पूरी हो गई है और कल वो दिन आ जाएगा जब जितनी भी चीज़े उन्होंने अभी तक कहीं थी एक एक करके सही हो जाएंगी जिने आ देखिए कल से अगर हम देखें तो बॉडी लैंग्वेज अगर हम गोर करें एक नाशिंदेकार तो कल दोपहर बाद जब पहली बार वो मीडिया के सामने आए बहुत आराम से टहलते हुए मुबाइल पर बात करते हुए वो होटल रैडिसन ब्लू में जो आहता है जो बरामदा है वहाँ पर चलते हुए बाहर गेट तक आए तो वो जो बाडी लैंग्वेज था वो बड़ा रिलैकसिंग बाडी लैंग्वेज दिख रहा था इसके बाद आज सुबह से हम जो देख रहे हैं पहले वो सुबह सुबह खुद यहां पर आए उन्होंने यहां पर माका माक्या का दर्शन किया उसके बाद सारे विधायको को ले कर वो यहाँ पहुंचे और लगातार कई बार मीडिया से बाचीद की तो और जो बाचीद का जो लहजा रहा बाचीद की जो बाड़ी लेंगवेज रही वो देखके साफ-साफ जाहिर हो रहा है कि काफी आशवस्त हैं लेकिन एक संशे अभी भी वही बना हुआ है कि इ और बार कहा जा रहा है दूसरे बखशकी होड से 15-20 लोग हमारे संपर्क में हैं ऐसे में जो रणनी ते हैं उसी हिसाब से तैकी जाए रही है एक्दम शुरॉत में ही मुंबई नहीं ले जाया जाए जारा है और दूसरे उसके बाद मुंबई ले जाए जाएगा बिल्कुल नजर बनाया रखेगा क्योंकि इस बीच लगातार ये भी कहा जा रहा है कि गोवा के बाद कल सुभा वो सभी मुंबई की ओर रवाना होंगे क्योंकि 11 बजे से फ्लॉर टेस्स का उन्हें सामना करना है मारिसा योगी लगातार अनुपम बने हुए अनुपम अब से कुछ दिर पहले हमने देखा भी कि एक नाशंदे मीडिया से मुखातिब हुए और यहाँ पर मंदर के बाहर भी लगातार बार बार वो यही बात कहते हुए दिखाई दिये कि देश में लोक तंत्र है और जिसके पास बहुमत है वही राजा है जी बिलकुल नहीं है एक बात अगर आप गौर करें तो अगली रण्नीत का खुलासा एक नाशंदे नहीं कर रहे हैं उन्होंने यहाँ तीन से चार बार मीडिया से बात की कामाख्या के दर्शन के बारे में बात की डिमोक्रिसी की बात की हाला की रण्नीत क्या है उनसे बार बार पूछा गया कि आप यहाँ से गौवा जा रहे हैं या मुंबई जा रहे हैं तो उन्होंने कहा मनतता मुंबई कल सुबह मुंबई जा रहे हैं लेकिन इस बीच में गोवा जाकर मुम्बी जा रहे हैं कि नहीं इस बात का खुलासा वो नहीं कर रहे हैं। और दूसरी बात वो जो लगातार बोल रहे हैं या उनके सांस जो विधायक हैं वो बोल रहे हैं कि एक बात पकी है कि हम टेस्ट के लिए तयार हैं। वहाँ पर जाके किसी भी तरह का टेस्क देने के लिए हम तयार हैं। तो ये सारी बाते फिलाल सामने आ रहे हैं। रनीत फिलाल यही है कि यहां से अब गोहाटी छोड़ने का वक्त आया है। मुंबई कल किसी भी हालत में इनको पहुंचना है। में गोहाँ होकर वाया गोहाँ मुंबई ये पहुंचेंगे।